Hello friends, अपने आज के tutorial में हम Python में अपना first program लिखेंगे और उसे save करके execute करना सीखेंगे Python ID.LE में कोई भी नई script लिखने के लिए सबसे पहले आप file में जाईए और new window option पे click कर दीजिए इस तरीके से आपके सामने एक नई window खुल के आ गई है यहाँ पे आप अपना पूरा code लिखिए, आप जो अपनी script में लिखना चाहते हैं मानलीजे यहाँ पे मैं सिर्फ एक print statement दे देती हूँ print, hello, world और अब हमें अपनी इस script को save करना होगा जिसके लिए आप file में जाके save option पे click कर दीजिए इसका shortcut ctrl s होता है मानलीजे मैं अपनी script अपनी d drive में save करना चाहती हूँ तो मैं d drive में जाऊंगी एक नया folder बना लिती हूँ यहाँ पे python programs नाम से बना लिती हूँ चलिए और इसके अंदर अपनी script को मैं save कर देती हूँ hello.py आपको हमेशे ध्यान रखना होगा कि python programs का extension .py होता है इसलिए मैंने मुझे hello नाम से अपनी file सेफ करनी थी hello लिखा और .py extension लगा दिया और अब मैं save button पे click कर देती हूँ इस तरीके से हमने अपनी script बना के save कर ली अब हमारा last काम रहता है अपनी इस script को run करने का python script को run करने के हमारे पास बहुत सारे method है आप चाहें तो यहाँ run menu में जाएए और run module option पे click कर दीजिए इसका shortcut F5 होता है इससे मैं click करूंगी तो आप देखेंगे यहाँ पर interpreter पे आपको आपका program run होके मिल गया है अपने उस program में मैंने क्या किया था एक print function के इंदर सिर्फ hello world print कराया था इसलिए मुझे hello world लिखके मिल गया है आप चाहें तो अपने command prompt से भी अपने python के program को run करा सकते है जिसके लिए आप start menu में जाएए run पे click कीजिए और यहाँ cmd लिख दीजिए और ok बटन पे click कर दीजिए आपके सामने आपका command prompt खुलके आ गया है इससे maximize कर लेते हैं अब यह हम c drive में है cd backslash कीजिए d drive में मेरी file save है तो में drive में गई cd python programs folder के अंदर मेरा वो script save है उसके बाद आप अपनी file का नाम लिखे मैंने hello नाम से save की है hello.py तो hello.py आप देखेंगे hello world आपको लिखके मिल गया है आप चाहें तो ideally से ही अपना program runs कर सकते हैं और अपने command prompt से भी अपने program को run कर सकते हैं अपनी script को as a simple program run कराने का हमारे पास एक और तरीका होता है इसके लिए सबसे पहले आप उस location पे जाएए जहाँ पे आपने अपनी इस script को save किया है मैंने d drive में python programs में save किया था तो मैं उसे open कर लेती हूँ यहाँ पे मैं d drive में आके python programs में अपने hello वाले program पे आ गई हूँ यहाँ पे अगर मैं double click करूंगी तो आप देखेंगे मेरा program अपने आप execute हो जाएगा देखे program execute हो रहा है पर आप उसका result देख नहीं पा रहे है आपकी screen hold नहीं हूँ यह रुक नहीं रही है एकदम आपको result show होते ही screen close हो जा रही है इसके लिए आप क्या करेंगे अपनी script को open कीजिए और यहाँ पे मैं एक नई line में input method को use करते हुए एक string लिख देती हूँ enter अब हम ctrl s से अपने इन changes को save कर देते हैं और फिल से अपनी d drive को open करते हैं अब मैं यहाँ पे अपने hello वाले program पे click करती हूँ तो आप देखेंगे अब आपकी screen hold हो रही है आप अपने program का result देख पा रहे हैं अब मैं enter प्रेस करूंगी तो यह फिर से screen close हो गई इसके लिए हमने input method का use किया input method को use करके हम user से values ले सकते हैं input method का use हम अपने future tutorials में सीखेंगे और अपने tutor में इतना ही है